हेलो नमस्कार दोस्तो मेरे नाम है आज और आप देख रहे हो Entertainment for You दोस्तो Entertainment for You के आज के हमारे वीडियो में हम देखने वाले हैं भोचपरी फिल्म वीरियो द्हमाबली का ट्रेलर और फिल्म का ट्रेलर काफी शांदार है फिल्म की स्टार्टिंग हुई थी यानि फिल्म को बहुत बड़ा वजट मिला था हलाकि भोचपरी इंडस्टी में तकरीबन तीन से चार करों तक की फिल्में ही बंदी इनका बजट होता है लेकिन ये फिल्म वीरियो द्हमाबली का बजट रखा गया था 20 कर रोपे फिल्म की शुटिंग स्टार्ट हो चुकी थे फिल्म का कुछ भाग भी शुट हो चुका है और इस फिल्म के लिए बहुत बड़े-बड़े सेट बना गय थे हलाकि भोचपरी इंडस्टी में गाओं और कस्मों में सुट किया जाता है लेकिन पहली बार किसी फिल्म के लिए हो रहा था है कि किसी फिल्म के लिए सेट बना गया था बी एफेक्स की टीम हायर की गई थी उसका नाम था वीर योधा बहुबली जी हाँ दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इसी फिल्म के टेलर के बारे में और आप देशक्ते हो फिल्म के टेरर यहाँ पर वीर योद्धा, महाबली फिल्म के BFX काफी शानदार है और बोजबी इंडस्टरी में ऐसे BFX देखने हमें नहीं मिलते हैं हमें ऐसे ही BFX और ऐसी ही फिल्म की ज़रूर है डायलोग काफी अच्छे हैं और बहुत हमगार है फिल्म को काफी अच्छा बनाया गया है सच्छ में सुसील सिंग हमेशा बहुत अच्छे क्यारक्टर पर प्रेजेंट करते हैं यह हमारे निरोवा भाईया जो की बने है वीर यह दम महाबली महाबली क्योंकि बैशानी लाच्छ की मजबूत दीवा इतना असान नहीं था और निरोवा मेका स्टार होते हैं साथ में बहुत शेक्टिंग करते हैं डालर देर बेगी काफी शान दार है दम दम है वीर यह महाबली में अब कुछ लोगों से बहाबली से कंपेर करें लेकर यह बहाबली नहीं है यह महाबली है दम है वाश ऐसे फिल्में बहुत दीवाबली बहुत ही होपसरता रहता है सब्सक्राइब बहुत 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 बड़ बड़े सिर्क्राइब सब्सक्राइब फिल्म का प्रेजेंटर सिंग काफी बहुत आ रहा है काफी बड़ी मिजर की फिल्म मनाई है 20 करूर का काफी बड़ा होता है भुच्पी इंडिस्ट्री में माना खल्यर और तल्वाद दिंते अलग है लेकिन दोनों के लक्षे एक होते है दस्मान की मात महाबली विजयता की तरह पाइदा हुआ और एक विजयता ही रहा दा में बास जिसे छूना आसान महीं दो ना वो तर्थ से करा ना बार से छट पता है महाबली वीर योद्ध महाबली तो यह था वीर योद्ध महाबली का teaser trailer जोके हमने देखा आपके साथ फिल्म का trailer काफ़ी चांदार है और इस फिल्म को औफिसलि रिलीज नहीं किया गया था लेकिन हम मुझे इस फिल्म का ट्रेइलर मिला और मैं नेस फिल्म के ट्रेलर पे रिलेक्शन किया फिल्म काफी बड़ी बचट की थी यह मतलब की फिल्म बंद हो चुकी है फिल्म के डैटर थे एक बाल बक्ष और उनसे मेरी बात हुई उन्होंने कहा कि कुछ बजट का इश्यू आये फिल्म में और इस कारणी ये फिल्म बन दोई हाला कि बहुत साई लोग बहुत साई रीजन देते हैं लेकिन एक डार्टरी पता सकता है कि फिल्म क्यों बन दोई फिल्म बहुत बड़ी बजट थी वो उनका ड्रीम प्रोजक्त था जो कि बना जाते थे फिल्म को बहुत साई लैंग्विज में हिंदी, तमिल, तैली, मल्यालम और कर्नेट लैंग्विज में रीज़ करने की प्लैनिंग थी लेकिन बजट कम था और इस तरह से यह फिल्म बन लहीं बाए लेकिन अंगर यह museum बनती इंडेस्टि क्यों होती और रात ओण भौश्पृ इंडेस्ट्टी बहुत बड़े पहांने पें चमकता यह film विदियो पुसंदी म्यूम